यूँ तो आपने लखनऊ के छोटा इमामबाड़ा और बड़ा इमामबाड़ा तो बहुत घूमा होगा, लेकिन क्या कभी आपने काला इमामबाड़ा घूमा है या इसके बारे में सुना है? अगर नहीं तो चलिए आपको बताते हैं लखनऊ के काले इमामबाड़े के बारे में, जो कि घंटा घर के पास ही स्थित है। इस इमामबाड़े के बारे में कहा जाता है कि लखनऊ के सारे इमामबाड़े दक्षिण मुखी हैं, लेकिन यह इकलौता इमामबाड़ा ऐसा है जो कि पूर्व मुखी है। मशहूर इतिहासकार स्वर्गीय योगेश प्रवीण ने अपनी किताब लखनऊ नामा में काले इमामबाड़े का पूरा ज़िक्र किया है। स्वर्गीय इतिहासकार डॉक्टर योगेश प्रवीण ने अपनी किताब में इस काले इमामबाड़े को काजल की कोठरी भी कहा है, क्योंकि इसकी चारों दीवारों, हर सतून और मेहराबों पर काले रंग का ही इस्तेमाल किया गया है। यहाँ पर कुरान की आयतें अलग अलग डिजाइनों और बेल बूटों में लिखी हुई है। इसको जिसने लिखा है, उसे दिल्ली से बुलाया गया था। और ये जो काला इमामबाड़ा स्थित है, यह लखनऊ के पीर बुखारा मोहल्ले में स्थित है। जी हाँ इस इलाके को पीर बुखारा मोहल्ला कहते हैं। इसे बनवाया था नवाब आसफुद्दौला के मामा नवाब मिर्जा अली खान ने। इस इमामबाड़े में छोटा इमामबाड़ा और बड़े इमामबाड़े जैसा घूमने के लिए कुछ भी नहीं है, क्योंकि यह एक तरफ़ से इस्लाम का धार्मिक स्थल है। काले इमामबाड़े के पास ही बाहर जो आठ पहल का गोल गुंबददार मकबरा बना हुआ है, उसमें नवाब कासिम अली खान का मजार भी है। जी हाँ काले इमामबाड़े को हाजी बेगम का इमामबाड़ा भी कहा जाता है। काले इमामबाड़े के बारे में लखनऊ में मौजूद कोई भी शख्स हमें जानकारी नहीं दे पाया। बहुत रिसर्च करने के बाद जब हमने मशहूर स्वर्गीय इतिहासकार डॉक्टर योगेश प्रवीण की लखनऊ नामा किताब उठाई तो सिर्फ़ उसमें ही काले इमामबाड़े का ज़िक्र मिला और वह अपनी किताब में लिखते हैं कि इस इलाके की मिट्टी भी बेहद ऐतिहासिक है, क्योंकि यहाँ पर कभी एक जमाने में बलख बुखारा से एक फकीर लखनऊ आए थे, जिनके नाम से ही पीर बुखारा मोहल्ला आज आबाद है। कभी यहाँ पर जो पीर बुखारा की मजार थी, वो वक्त के गुबार में तो गुम हो गई, लेकिन सन 1958 में यहाँ पर नक्शा और ताबीज मिला था। उसी के इशारे पर यहाँ खुदाई की गई थी। तलाश की जा रही थी कि हो सकता है यहाँ खजाना हो, लेकिन खजाने की तो फूटी कौड़ी भी यहाँ नहीं मिली, लेकिन पीर बुखारा की खोई हुई कब्र यहाँ ज़रूर मिल गई थी। इस कब्र की विशेषता के बारे में स्वर्गीय डॉक्टर योगेश प्रवीण लिखते हैं कि इस मजार के ऊपर कौड़ियों के चूने की मरमरी प्लस्तर, जो कि प्राचीन कला कौशल का नमूना है, वही नजर आता है। आज भी इस इमामबाड़े में मजलिसें होती हैं। लखनऊ से अंजलि सिंह राजपूत की रिपोर्ट, News18।